दोस्तों, आज आपके लिए लेके आए हैं महिंद्रा की ओर से बोलेरो CBC Pickup और ये 1.7 टी मतलब 17 कुंटल पासिंग कैपेसिटी में है। अब सीबीसी होता क्या है, सबसे पहले समझ लो, जो ये पीछे की जो लोड बॉडी आती है ना, वो उसमें नहीं होगी। सिंपल सा जो है कॉल बॉडी चैसी आपको जो है ये आपको मिलेगा। क्योंकि देखो, बहुत सारे लोग आफ्टर मार्केट तो हाई डेक करवाते हैं, मतलब बॉडी ऊंची करवाते ही हैं। तो कंपनी ने दो ऑप्शन दे दिए, सीबीसी का भी दे दिया है, और वैसे अगर आप लेना चाहें जो कंपनी से जो है पीछे की लोड बॉडी वो भी ले सकते हैं, उसको भी जो है हाई डेक करवाना ही पड़ता है। तो अब सीबीसी और नॉर्मल उसकी प्राइस पे जो है कंपेयर करता हूँ। अभी 2023 में बोलेरो अगर आप पिकअप लेते हैं 1.70 मतलब 17 कुंटल में, तो सीबीसी जो आप लेंगे इसकी एक्स शोरूम जो रहती है नौ लाख छब्बीस हज़ार रुपये, और नॉर्मल पीछे की जो बॉडी आएगी वो वाला लेते हैं तो नौ लाख तिरपन हज़ार रुपये रहती है। तो मतलब डिफरेंस आ जाता है सत्ताईस हज़ार रुपये का। सत्ताईस हज़ार रुपये में इसको लेके आप जो है बचा सकते हैं वहाँ ना जाके, और बॉडी थोड़ा और उसमें एड ऑन करवा के अच्छी खासी जो है बनवा सकते हैं। अब इसकी ऑन रोड जो है अगर बात करूँ उत्तराखंड में जो प्राइस जा रही है लगभग लगभग जो है दस लाख छब्बीस हज़ार रुपये के आसपास जा रही है, और उसमें भी आपको ऑफ़र देखने को मिल जाएंगे। तो डिटेल में क्या ऑफ़र है, क्या फाइनेंस पे जो है आप इसमें कितना डाउन पेमेंट पे ले सकते हैं, वो सारे कुछ जानने के लिए नीचे नंबर दिए गए हैं, वहाँ से आप आराम से पता कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं इसकी। सबसे पहले अगर मैं बताऊँ ना इसकी पूरी लेंथ, अच्छी खासी जो है इसकी लेंथ है। ऑन अगर मैं डायमेंशन में अगर बात करूं पाँच हज़ार जो है एम एम से जो है ऊपर की जो इसकी लेंथ रहती है, बावन सौ पंद्रह एम एम की ओवरऑल लेंथ है। और जब बॉडी की बात आती है ना, जो पीछे जो यहाँ पर आप बॉडी बनवाएंगे तो वैसे तो इसमें जो बॉडी वाला वेरिएंट आता है जो कि सत्ताईस हज़ार रुपये महंगा है, उसमें नौ फीट की बॉडी आती है। तो नौ फीट के आसपास आप इसमें बॉडी बनवा सकते हैं। अभी थोड़ा बहुत और थोड़ा बहुत कह रहा हूँ मैं, ज़्यादा मत, ज़्यादा लंबा मत करवाना, फिर तो फिर वही चीज़ है, चलान के दिक्कत हो सकती है कि आपने गाड़ी आपकी जो है कुछ इस लेंथ की और आपने यहाँ तक जो है मतलब अच्छी खासी जो है लेंथ की बॉडी बनवा दी है पीछे, तो वो मत करना। चौड़ाई की बात करूँ, चौड़ाई जो इसकी रहती है ना वो रहती है सत्रह सौ एम एम की। तो सत्रह सौ एम एम चौड़ा जो है आप ये डाला बनवा सकते हैं इसमें। थोड़े बहुत सारे लोग और चौड़ा बनवाते हैं, तो देखो लिमिट से ज़्यादा मत करना, जिससे कि चालान से कोई जो है आपको जो है सामना ना करना पड़े। तो ये इसकी डायमेंशन है। बाकी अगर मैं ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ, अच्छा खासा वन नाइन्टी फाइव एम का जो है इसका ग्राउंड क्लियरेंस रहता है। बाकी अगर इसके चैसी की बात करें, चैसी भी काफ़ी अच्छे खासे जो है थिकनेस की जो है यहाँ पर पूरी तैयार करी गई है। और यहाँ पर जो बॉडी ऑन फ्रेम जो होता है ना, वो यही चीज़ होती है, नीचे से फ्रेम होता है, ऊपर से जो बॉडी है वो जो है वेल्ड की जाती है, तो उसे ही जो है बॉडी ऑन फ्रेम कहा जाता है। और मोनोकॉक जानते ही आप, ऐसी जो है कारें मोनोकॉक में आती हैं, तो इसमें ये चैसी पूरी जो है बॉडी के साथ ही पूरी जो है एक ही पीस में जो है तैयार कर दी जाती है, तो फिर उसे मोनोकॉक कहते हैं। तो पीछे का आप इसका देखेंगे तो ये रिवर्स पार्किंग सेंसर्स यहाँ तो आपको जो है इसमें नहीं मिलते हैं। इसमें लाइटें भी आपको ऐसी कुछ जो है उसी बॉडी में लगवानी पड़ेंगी। नीचे स्पेयर व्हील जो देख रहे हैं वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। स्पेयर व्हील यहाँ से आपको जो है जब ज़रूरत पड़ेगी लगवाना पड़ता है, न जो है लगा निकालना पड़ेगा। यहाँ पे लैंप रहती है नंबर प्लेट के लिए। और इसमें सस्पेंशन जो रहते हैं ना वो नॉर्मली जो आप जानते हैं मोनो आपको जो है सस्पेंशन वही लीफ स्प्रिंग वाले मिलते हैं, लेकिन सीबीसी में दो एक्स्ट्रा एड ऑन हो जाते हैं। इसमें नौ पत्तियाँ आ जाती हैं टोटल, गिनेंगी अगर आप, थिकनेस भी काफ़ी अच्छी है। तो ये देखिए चार यहाँ पर हैं, पाँच ऊपर हैं, तो टोटल नौ इसमें आते हैं। और नॉर्मल वाले में आपको जो है सात के आसपास मिलते हैं। बाकी हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर भी इसमें दिया है पूरा पूरा। और डिफरेंशियल ये रहता है जो कि रियर व्हील ड्राइव रहती है, ये प्रोपेलर शाफ्ट हो गई। कुछ पार्ट्स के नाम भी बता देता हूँ, थोड़ी बहुत आपको पता लग जाए क्या क्या होता है। और ये रहता है इसका जो है डीजल का टैंक। तो डीजल टैंक के लिए भी जो है यहाँ पर आपको जो है यहाँ पर यहाँ से जो है फिलिंग के लिए दिया गया है, यहाँ से आपको डीजल फिल करवाना पड़ेगा। 60 लीटर के आसपास डीजल टैंक की इसकी कैपेसिटी है। यूरिया का तो कहीं दिख नहीं रहा है टैंक, सिर्फ डीजल का ही है इसमें, तो डीजल ही जो है इसमें फिलअप होगा। और यहाँ से आपको जो है इसका बॉडी में ही कोई कहीं ना कहीं प्लेसमेंट इसका भी जो है करवाना पड़ेगा। और ऐसा रहता है इसका पूरा। अब 1.7 टी है, मतलब 1700 कुंट जो है केजी, 17 कुंटल आप इसमें जो है सामान ले आ सकते हैं। बाकी ओवरलोडिंग तो देखो हमेशा करते ही हैं, तभी जाके कुछ ना कुछ अच्छे से हो पाता है। तो लगभग लगभग इसमें जो है आराम से ओवरलोडिंग मान के चलो मैं जो है 30 कुंटल के आसपास। देखो करने को तो बहुत अच्छा कर लेते हैं, लेकिन फिर डिपेंड करता है फिर गाड़ी का भी जो है कह सकते हैं ना मेंटेनेंस वैसा ही जो है आपको देखने को पड़ेगा, जो है देखने को मिलेगा। क्योंकि रेगुलर जो पेलोड दिया गया है उस अकॉर्डिंग आप इसे चलाएँ तो अच्छी चीज़ है। कभी कभार हो जाए जो है ज़्यादा ओवरलोडिंग तो वो फिर बात की बात है। अगर कम जो है अगर मैं इंजन की बात करता हूँ तो इंजन सेक्शन की ओर चलते हैं अभी, क्या वारंटी कितने साल की मिलती है। और यहाँ जो टायर प्रोफाइल है, यहाँ पे जेके का टायर है, प्रोफाइल काफ़ी चौड़ी साइड प्रोफाइल देख रहे हैं ना, कितना वाइड आपको देखने को मिल रहा है। तो देखो इसमें जाता है भारी भारी सामान, उसके लिए टायर की जो है साइड वॉल जितनी ज़्यादा जो है बड़ी होगी उतना ही जो रिम्स पे है वो इतना असर नहीं पड़ता है। और ये काफ़ी अच्छा जो है फिर लोड को जो है कैरी करके चलते हैं टायर। और ऐसा जो है साइड वॉल इसीलिए जो है सबसे ज़्यादा इसकी चौड़ी होती है इन जो है कॉमर्शियल जो है Pickups की। ट्रकों की भी देखी होगी अपने काफ़ी चौड़ी, तो यही चीज़ रहता है इसका। पीछे जो है आपको ड्रम ब्रेक्स मिलेंगी और ब्लैक कलर का स्टील लिम, टोटल फाइव नगनट्स इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे। पीछे आपको जो है साइड से देखेंगे bolero pickup 1.7 की आपको जो है स्टिकरिंग मिल जाती है। ओ आर बी एम्स नॉर्मली ऐसे ब्लैक कलर के रहेंगे, नॉर्मली इसे एडजस्ट करना है। और यहाँ से मड फ्लैप दिया गया है और यहाँ पे फुट स्टेप दे दिया जाता है प्रॉपर। अगर आगे की बात करूँ, आगे जो रहते हैं यहाँ पे टोटल फाइव लीफ स्प्रिंग मतलब वही कमानीदार पट्टे, पाँच पट्टे आगे दिए गए हैं और पीछे नौ पट्टे दिए हैं और फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स आती है, ऐसी कुछ रहेगी। फ्रंट प्रोफाइल अभी दिखाऊंगा, साइड से आप देख लीजिए, इसमें साइड इंडिकेटर यहाँ दिया गया है। जैसे ही आप फ्रंट सेक्शन को देखेंगे तो फ्रंट से तो आप वाकिफ़ हैं, वही बोलेरो वाला पूरा डिज़ाइन इसका देखने को मिलेगा। बीच में ये क्रोम है, क्रोम में आपको जो है यहाँ पर लोगो महिंद्रा का, यहाँ पर आपको हेलोजन में हेडलैम्प्स मिल जाती है, यहाँ इंडिकेटर्स मिलेंगे। यहाँ रहता है इसका जो है यहाँ पे छोटी सी लैंप, नीचे रिफ्लेक्टर्स प्रॉपर यूज किए गए हैं, मेटल में बम्पर रहता है इसका पूरा। और नीचे फॉग लैम्प लगवाना चाहें लगवा सकते हैं, वैसे कोई ज़्यादा कोई लगवाता नहीं है। ये इसका फ्रंट में इंटरकूलर देख रहे हैं, डीजल इंजन है इसमें। ऊपर दो वाइपर मिलेंगे, बड़ी सी विंड स्क्रीन और एक वॉशर यूनिट जिसमें आपको देखने को मिल जाती है। तो पेलोड जो मैंने बताया इसका 1700 केजी का है, 17 कुंटल का। और अगर बात करते हैं जो है इसके पूरे ग्रॉस व्हीकल वेट की, तो इसका जो ग्रॉस व्हीकल वेट रहता है पूरा चौंतीस सौ नब्बे के जी का, तो इसमें परमिट भी आपका लगेगा ही लगेगा। अब ज़रा इंजन सेक्शन की बात कर लेते हैं। इंजन की ओर जो है यहाँ पे फटाफट से ये ओपन करता हूँ मैं। तो ये रहता है इसका इंजन वे, ये भी काफ़ी अच्छा खासा भारी है। तो 2523 सीसी का फोर सिलेंडर वाला ये M two D I engine है, जो कि 75 हॉर्स पावर 200 न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ में जो है जनरेट करता है। और इसमें जो कंपनी जो है इसकी जो है कह सकते हैं ना पिकअप की जो वारंटी देती है तीन साल एक लाख किलोमीटर तक की, जो भी पहले पूरे हो जाएं तब तक रहती है। बाकी सर्विस इंटरवल जो है नॉर्मल दस हज़ार किलोमीटर के आसपास इसका रहता है, जो कि आप नॉर्मल दस हज़ार पे करवा ही लें तब आपका जो है पिकअप सालों तक अच्छा खासा मेंटेन जो है चलेगा। और साथ ही साथ माइलेज की अगर अब मैं बात करता हूँ, देखो सत्रह आपका जो है टन का है ये 1.7 टी, तो मतलब सत्रह कुंटल आप इसमें लेके जाते हैं। तो ऑन एन एवरेज हाईवे पे जो है मान के चलिए आपको माइलेज जो है ये बारह से चौदह के आसपास दे सकता है। फिर ज़्यादा ओवरलोडिंग कर रखी हो और शहरों में ना चला के आप गांव में ज़्यादा चला रहे हो फिर तो फिर अलग चीज़ है, माइलेज थोड़ा ड्रॉप आउट हो सकता है। अब ज़रा इंटीरियर में चलें, पावर स्टीयरिंग इसमें आता ही आता है, जो कि आप देखेंगे नॉर्मल पावर स्टीयरिंग यहाँ पर है। चाबी नॉर्मल सी आपको जो है दो यहाँ पर देखने को मिलेंगी। और ये हेडलाइट की बीम एडजस्ट करनी है, रीजनरेशन का यहाँ पे स्विच दिया गया है। Normal window up and down का नॉर्मली मैनुअली रहता है यहाँ पर। ये सारा कुछ थोड़ा सॉफ्ट टच है, थोड़ा हार्ड प्लास्टिक यहाँ पे है। साइड में फुट फुट स्टेप ड्राइवर के लिए, को ड्राइवर वाले के चढ़ने के लिए प्रॉपर दिए गए हैं। ये रहता है इसका हैंड ब्रेक। सीटें फैब्रिक में रहती हैं इस तरीके से, लेकिन अच्छी खासी जो है क्वालिटी लग रही है, ठीक है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट दे रखी है, ये बड़ी अच्छी चीज़ लगी। और वो देखिए को ड्राइवर वाली सीट ऐसी सिंगल नहीं दे रखी है, जो कि बहुत अच्छी लगती है मेरे को यहाँ पर, कि आराम करने में बड़ा सही लगता है, आराम से लेट सकता है बंदा इसमें। और तीन बंदे भी बैठ सकते हैं इसमें, अगर मैं बात करूँ दुबले पतले तो इस तरफ तीन, एक यहाँ पे चार बैठा सकता है, लेकिन को ड्राइवर वाली साइड में कम से कम दो ही बैठे या एक ही बैठा जो है तभी सही लगता है थोड़ा। और अब ज़रा इंटीरियर सेक्शन में चलें तो सबसे पहले यहाँ चलते इंटीरियर में। तो एक बार जस्ट इसे स्टार्ट करके यहीं से जो है मैं आपको इसकी साउंड सुनाऊंगा कि कैसी साउंड सुनने को मिलती है। तो ऐसी एकदम भड़बड़ाहट वाली ऐसा फील होता है ना इंजन का, वही आपको सुनने को मिलेगा। गियर लीवर आप देख रहे हैं अच्छा खासा जो है हिलता भी है, क्योंकि नेचर ही ऐसा होता है डीजल इंजनों का। यहाँ पर स्पीडोमीटर 140 की मैक्सिमम स्पीड के साथ में नॉर्मल एनालॉग में रहेगा। यहाँ पर जो है आपका ऊपर फ्यूल का, नीचे टेम्परेचर का, यहाँ पर किलोमीटर से सारा कुछ। बाकी इंजन जो लाइटें आती हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। और ये इसका रहता है पावर स्टेयरिंग। पावर स्टेयरिंग है, ऐसा नहीं है कि नॉर्मल स्टेयरिंग दे दिया है वही पकड़ा दिया है। ऊपर डे नाइट IRVM नहीं है, ये चीज़ हो जाती तो मज़ा आ जाता। ऊपर सनवाइज़र, यहाँ पर भी नॉर्मल सनवाइज़र मिलेंगे आपको। एसी इसमें नहीं दिया जाता है। और बाकी हैजार्ड लाइट का स्विच, 12 वोल्ट का एक जो है चार्जिंग सॉकेट, और यहाँ पर आपका जो है ग्लव बॉक्स, ऐसा कुछ रहेगा। तो ऐसा रहता है इसका पूरा डैशबोर्ड। पीछे आपको एक लैंप मिलेगी इस तरीके से। यहाँ पर नॉर्मल पीछे की विंड स्क्रीन जो कि स्लाइड वाली नहीं है, नॉर्मली दे रखी है। सीट बेल्ट नॉर्मली दो आपको मिल जाएंगी ड्राइवर और को ड्राइवर्स के जो है साइड में। तो ऐसा रहता है इसका पूरा इंटीरियर जो कि आपने देखा। नॉर्मली बेसिक से फीचर्स हैं, खासकर ऐसे पिकअप को जो है मेन क्या चीज़ देखी जाती है, पेलोड देखी जाती है, इंजन की पावर और टॉर्क देखा जाता है, और मेन सस्पेंशन देखे जाते हैं। बस इतना ही काम है, क्योंकि इससे मेन जो मोटो होता है इससे पैसे कमाने का होता है, क्योंकि इसीलिए जो है लोग लेते हैं और ज़्यादातर फाइनेंस पे ही लेते हैं। तो 1.7 टी में मतलब 17 कुंटल में काफ़ी पॉपुलर रहता है, जिसे थोड़ा हैवी ट्रांसपोर्ट का जिसका जो है काम रहता है, काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा लोड लेके आना पड़ता है, तो वो इसे ले सकता है। सीबीसी वाले में भी लेना चाहे बॉडी बनवानी पड़ेगी अपने बजट के अकॉर्डिंग, हैवी से हैवी जैसी आप जो है बनवाना चाहें बनवा सकते हैं। तो यही थी दोस्तों आज की वीडियो बोलेरो 1.7 T CBC के बारे में। बाकी ऑन रोड प्राइस जानना हो, जो भी फाइनेंस स्कीम है, कितना जो है डाउन पेमेंट देनी पड़ेगी, सारा कुछ जान सकते हैं। नंबर नीचे आपको जो है देखने को मिल जाएंगे।